नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का इलेक्ट्रिकल लेगा यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज ही हम बहुत शानदार वीडियो लेके आए हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोगों को बताना चाहता हूं कि इस वीडियो को प्लीज़ एक बार ज़रूर देखें और जो आपको सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ लगे, जो पॉइंट आपको बढ़िया लगे, उसको कमेंट बॉक्स में बताना। चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक जो है उसको हम स्टार्ट करते हैं। उसमें लिखा हुआ है Three pin के प्लग में अर्थिंग की पिन को मोटी क्यों होती है। ये हमारा सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। जो आपको दिख रहा है कि जो ये बड़े अर्थिंग जो पिन है उसके पिन को मोटी क्यों रखी जाती है और वही आपके सॉकेट के अंदर भी मोटी रखी जाती है, इसका मुख्य रीज़न क्या है, इसी के बारे में आज हम बातचीत करेंगे और आपको बहुत ही आसान भाषा में और सारे जो टॉप पॉइंट वाइज पॉइंट मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। इसका सबसे पहला पॉइंट जो है वो ये होता है कि अर्थिंग पिन को लंबा इसलिए रखा जाता है कि जो प्लग टॉप है उसको हम जैसे ही लगाते हैं तो उसके अंदर अर्थ वाला जो लंबा होगा तो वो पहले उसके अंदर सेट हो जाएगा, जिससे क्या होता है कि हम ये दे सकें कि न्यूट्रल और फेज कनेक्शन से पहले किसी भी उपकरण के अंदर ग्राउंड कनेक्शन पहले हो सकता हो सकता है और बाहर निकालने के समय भी प्लग टॉप के अंदर न्यूट्रल और फेज पहले निकलेगा, उसके बाद में अर्थ निकलेगा, यानी कि अर्थिंग का वायर निकलेगा, ताकि जो है अर्थिंग जो है न्यूट्रल और फेज के बाद में डिस्कनेक्ट हो। ये सुरक्षा की दृष्टि से सबसे इम्पोर्टेंट होता है, इसीलिए ही इसको लंबा बनाया जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, जो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अंतिम पॉइंट तक आप जरूर देखिए, मुख्य चार पॉइंट ही है। पहला हम कंप्लीट कर चुके हैं, नेक्स्ट की ओर चलते हैं। वो है हमारा, उसका रीज़न ये होता है कि अर्थिंग पिन को अधिक मोटे होने का कारण भी ये है कि न्यूट्रल या आपका जो लाइव है, फेज है, अगर उसको उसकी बजाय उसको लंबा रखा जाता है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो लाइव और न्यूट्रल स्लॉट जो है, पिन जो है वो दूसरी जगह जुड़ जाएगी। फॉर एग्जांपल के लिए यदि आप तीनों एक साइज रख लिया तो मुझे ये नहीं पता चलेगा कि न्यूट्रल की कौन सी है और अर्थिंग की कौन सी है और आपका फेज कौन सा है, जिससे क्या होगा कि वो करंट जो है वो आपके उपकरण में चला जाएगा पहले, यानी कि अर्थिंग की जगह यदि फेज चला गया तो बॉडी के पूरे के अंदर जो भाग है उसके अंदर आपको क्या हो जाएगा, पहले से फेज आ जाएगा, करंट आ जाएगा। करंट आएगा तो बॉडी शॉर्ट सर्किट होने के, वाइंडिंग जलने के या किसी और सर्किट के झटके के लगने के चांस रहते हैं और उसके मशीनरी के उपकरण के पार्ट्स भी खराब होने के चांस रहते हैं। इसीलिए हम क्या कर लेते हैं, उपकरण में पहले क्या करते हैं, अर्थ देते हैं, जिससे कि हम अर्थिंग सुनिश्चित कर लें किसी भी उपकरण की। उसके बाद में हम उसके अंदर करंट प्रवाहित करते हैं या न्यूट्रल या जो आपका सॉरी फेज है वो और न्यूट्रल का कनेक्शन सुनिश्चित करते हैं। तो ये सबसे बड़ा दूसरा कारण है इसका। और अगले पॉइंट की ओर चलते हैं, वो है हमारा तीसरा पॉइंट। ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
यहाँ पर आपको दिख रहा होगा आर बराबर रो एल अपॉन ए। यहाँ पर आपका जो है प्रतिरोध है, एल आपकी इस कंडक्टर की लंबाई है, ए इसका इसका कंडक्टर का क्रॉस सेक्शन एरिया है। तो आपका रो हो जाता होता है और रेजिस्टिविटी होता है किसी भी पदार्थ की। इसके अलावा एल इसकी कंडक्टर की लंबाई है, टोटल जो आपकी लंबाई दिख रही है उस हिसाब से, और एरिया जो है इसका ए यानी इसका क्रॉस सेक्शन एरिया है, यानी इसकी मोटाई है। हमेशा ध्यान रखें किसी भी कंडक्टर के अंदर जो प्रतिरोध उसका होता है वो उसका लंबाई के समानुपाती होता है, और आ प्रतिरोध जो होता है किसी भी कंडक्टर का उसकी रेजिस्टिविटी का भी समानुपाती होता है। लेकिन जो आर होता है वो एरिया के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी वन अपॉन ए, एक बटा ए, यानी कि जैसे ही इसकी एरिया जो है वो बढ़ेगा तो आपका रेजिस्टेंस घटेगा। समझ आ गई बात? इसीलिए किसी भी आ, किसी भी पदार्थ या किसी भी चालक की यदि हम क्रॉस सेक्शन एरिया को, इस एरिया को यदि मोटा कर देते हैं यानी बढ़ा देते हैं तो उसकी रेजिस्टिविटी जो होती है, तो मतलब सॉरी रेजिस्टेंस जो है वो आपका कम हो जाएगा। इसीलिए किसी जैसा अर्थिंग का जो हमारा है मेन, अभी यहाँ बात हम अर्थिंग पॉइंट की कर रहे थे, जो आपका जो मोटा अर्थिंग पॉइंट रखा जाएगा सॉकेट के अंदर और प्लग टॉप के ऊपर, तो हमेशा लगा लीकेज करंट जो है वो ज़्यादा करंट फ्लो होगी किसके थ्रू, अर्थिंग के थ्रू। तो इसीलिए हमें हमारे सेफ्टी पर्पज़ के लिए जो हमारा फेज़ का वायर है उससे करंट जो फॉलो होगी उससे कई गुना ज़्यादा आपकी अर्थ कंडक्टर के अंदर करंट फॉलो होगी। इसके लिए सेफ्टी पर्पज़ के लिए, सुरक्षा के लिए हम क्या कर देते हैं, इसको मोटा बनाया जाता है जिससे कि इसके अंदर कम रेजिस्टेंस हो और ज़्यादा करंट फ्लो हो सके, लीकेज करंट जो भी किसी भी उपकरण की सेफ्टी की, जिससे कि हमारे उपकरण की सुरक्षा हो जाए, इसीलिए हम इसको मोटा रखा जाता है। आजकल के बहुत सारे सॉकेट जो है, जैसा आपको चित्र में दिख रहा होगा, सेफ्टी शटर लगा का उपयोग आते हैं। तो सेफ्टी शटर का उपयोग लेने का यहाँ कि जैसे कि कोई बच्चा वो उंगली नहीं डाल दे या फिर किसी गलती से भी अपना यदि हाथ इसके अंदर चला जाए या कोई धातु, मेटली धातु यानी कंडक्टर इसके अंदर चला जाए तो करंट लगने के चांस रहते हैं। तो हम क्या करते हैं, अर्थिंग पिन को लंबी रखते हैं, जिससे क्या होगा, इस शटर को खोलने में भी काम आएगा और इसके साथ में भी इसको जो है शटर खोलने में काम आएगा और अर्थिंग पहले हो जाए प्रॉपर। इसके लिए हम क्या कर देते हैं, इसको शटर के भी ओपन और बंद चालू करने के लिए भी अपन काम में लेते हैं। इसीलिए हम इसको लंबा रखा जाता है और इसकी मोटाई रखने का रीजन इसका एरिया है, क्रॉस सेक्शन एरिया है, जिससे क्या होगा, एरिया बढ़ेगा तो प्रतिरोध आपका घटेगा। इसके लिए हम क्या, प्रतिरोध घट जाएगा तो लीकेज करंट जो है वो आसानी से आपको अर्थ हो जाए। इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके प्लग टॉप को मोटा रखा जाता है, लंबा रखने का रीजन भी आपने देख लिया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत वीडियो पसंद आया होगा और यदि पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिए दोस्तों के साथ और कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसमें से आपको सबसे इजी और सबसे बेस्ट पॉइंट कौन सा लगा।
चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद।